चीन के स्पेस मिशन ने रविवार को बड़ी काम्याभी हासल की है तीन मई को लॉंच के गए चांग E6 मून लैंडर ने लगबग एक महीने बाद रविवार सुभा चांद के अंधेवे वाले हिस्से पर सफल लैंडिंग की ये लैंडिंग चीन के मून मिशन के लिए काफी एहम मानी जा रही है इसके जविए चीन चांद के अंधेवे हिस्से से सैंपल लाने वाला पहला देश बनना चाहता है चीन की स्पेस एजनसी के मुताबिक चांग E6 लैंडर चांद के दक्षणी द्रोव एटकेन बेसिन में उत्रा यहां से चंद्रमा की सता के नमूने एक खटा करना शुरू करेगा ये चीन का अब तक का सबसे मुश्किल मून मिशन है हाला कि चीन के लैंडर ने पहले भी चांद के सुदूर हिस्से से लैंडिंग की थी पहली बार चीन ने ही 2019 में अपने चांग E4 मिशन के जविये ऐसा किया था